हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने legal चैनल Soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम 125 CrPC में जो वाइफ होती है उसके Cross Examination पे बात करने वाले हैं। पिछले कई सारे दिनों से यही टॉपिक चल रहा था, एक क्लाइंट से भी मैं इसी के बारे में डिस्कस कर रहा था, उनकी क्रॉस तैयार कर रहे थे। तो दोस्तों मुझे लगा कि जो चीज़ें, जो कन्फ्यूजन उनके साथ है वही सारी कन्फ्यूजन आपके साथ भी होंगी, तो इसको दूर किया जाए एक वीडियो के माध्यम से, ये जानकारी सभी तक साझा की जाए कि 125 CrPC के अंतर्गत क्या चीज़ें रिलेवेंट है, किस तरह से क्रॉस करना है, कितना क्रॉस करना है, कितने क्वेश्चन पूछ रहे हैं, क्या क्वेश्चन पूछने की प्रायोरिटी रहेगी, ताकि आप लोग कोई गलती ना करें और कोई इंपॉर्टेंट फैक्टर आपसे छूट ना जाए। तो दोस्तों इस वीडियो को ध्यान से आप देखेंगे तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। देखिए, जैसे सबसे पहले क्या होता है कि जो वाइफ होती है उसने एक पिटीशन फाइल करी, उस पिटीशन में उसने जो कुछ भी लिख दिया वो उसका एडमिटेड फैक्ट है, उसके लिए आपको क्रॉस क्वेश्चन करने की जरूरत नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, अगर उसने अपनी पिटीशन में लिख दिया है कि वो एमबीए उसने किया हुआ है या उसने बीटेक किया हुआ है, एमटेक किया हुआ है, तो ये एक उसका एडमिटेड कथन आ गया। अब इसको आप क्रॉस में नहीं पूछेंगे कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, अगर ये चीज आ गई है तो फिर वो एडमिटेड है ऑलरेडी। इसके बाद दोस्तों लड़की को interim maintenance बंधने से पहले अपना रजनेश वर्सेस नेहा के अकॉर्डिंग एफिडेविट देना होता है माननीय सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देशों के अनुसार, जिसमें उसे अपनी लायबिलिटी, अपनी एसेट, अपनी जॉब सब कुछ दिखाना होता है। इस एफिडेविट में भी आप कई बार पाते हो कि उसने गलतियां कर दी, उसने झूठ बोल दिया, कई बार उस झूठ के प्रूफ आपके पास आ जाते हैं। तो क्रॉस क्वेश्चंस जो आपको करने हैं वो मेनली आपको इस एफिडेविट पे ही करने हैं। इस एफिडेविट में जो उसने जॉब डिटेल्स दी हैं उसके बारे में आप क्रॉस क्वेश्चन कर सकते हैं कि भाई आप कहाँ काम करती हैं, कब से काम करती हैं और आपकी सैलरी कौन से खाते में आती है, खाता नंबर बताइए, वो खाता आपने कब खुलवाया था, क्या आपने उस खाते की 3 साल की स्टेटमेंट सबमिट करी है, क्या आप आईटीआर फाइल करती हैं, क्या आप आयकर भरती हैं, अगर आप आईटीआर भरती हैं तो क्या आपने आईटीआर की कॉपी जहां पर फाइल करी है एफिडेविट के साथ, अगर वो बोलती है नहीं करी तो आप उससे नेक्स्ट क्वेश्चन कर सकते हैं, तो अगली डेट पे आपके यहाँ फाइल कर देंगी तो उसको हाँ ही बोलना पड़ेगा, ना बोलेगी तो वो आपके फेवर में आ जाएगा। तो दोस्तों ये एफिडेविट पर आपको डिटेल्ड क्वेश्चन करना है। सबसे मेन क्वेश्चन यही होता है, इनको प्रायोरिटी पर सबसे ऊपर रखना है। अब हम लोग क्या करते हैं गलती कि वहां उसने हम पे कोई आरोप लगा रखे, उसने मारा पीटा, हमने मारा पीटा, हमने दहेज मांगा, हमने कुछ और उसके साथ क्रूरता करी, हम उन चीजों को जस्टिफाई करने पर ज्यादा ध्यान देते हैं जिनका कि Maintenance Case में कोई बहुत ज्यादा मतलब होता नहीं है। इसके अलावा यदि लड़की एडल्ट्री में है तो उसकी एडल्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चंस आप वहां पर पूछ करके उससे कन्फ्रंट करवाइए कि हाँ वो एडल्ट्री में है, ठीक। इसके अलावा जो वो घर से गई, घर छोड़कर अपनी मर्जी से गई, ये आपने निकाला, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। तो आप अपने क्रॉस क्वेश्चन में कुछ क्वेश्चंस इस तरह से तैयार कीजिए कि ये बात निकल करके आ जाए कि वो किन परिस्थितियों में घर को छोड़ के गई है। अगर वहां से ये निकल के आ जाता है कि वो अपनी मर्जी से गई है, अभी अभी मेरा एक जजमेंट आया जिसमें कोर्ट ने माना कि उसको निकाला नहीं गया, वो अपनी मर्जी से गई है। कल मैं इस पर वीडियो लेकर के आऊंगा आपके लिए, और लड़की का Maintenance Case उस मामले में खारिज भी हुआ है।
तो उस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा यही चीज। तो वहां पर हमने क्रॉस क्वेश्चन जो करे, कोर्ट ने अपने जजमेंट में माना कि क्रॉस क्वेश्चन में लड़की ऐसा एडमिट कर रही है तो इससे पता चलता है कि ये खुद ही अपना घर छोड़ के गई है, ना कि इसको क्रूरता करके निकाला गया है। तो दोस्तों ये आपके ऊपर होता है कि आपने इन चीजों को कैसे निकलवाना है, बहुत अच्छे तरीके से आपको इस पे क्वेश्चन पूछना है। अब दोस्तों जब आप इतनी चीजें कवर अप कर लें, उसकी जॉब के बारे में, उसकी इनकम के बारे में, bank account, statement, ITR, income tax देती है या नहीं, ये सारी चीजें रिकॉर्ड पे आ जाएं। एडल्ट्री है तो उससे रिलेटेड रिकॉर्ड पे आ जाए, और ये जो छोड़ के गई है घर, इससे रिलेटेड चीजें रिकॉर्ड पे आ जाएं। इसके बाद आप बाकी के क्वेश्चन पूछिए जो भी आपको पूछना है कि मारपीट करिए या नहीं करिए। देखो इसका बहुत सिंपल है वैसे तो, अपनी पिटीशन में आपके मुताबिक उसने पूरा झूठ लिखा हुआ है। अब हमें एक प्रश्न उससे पूछना है, वो प्रश्न उससे पूछना है कि आपने अपनी पिटीशन के अंतर्गत दहेज मांगने का, मारने पीटने का, गाली गलौज करने का, अभद्रता करने का जो भी आरोप विपक्षी पर लगाया है, उसके संबंध में क्या आपने कोई साक्ष्य पत्रावली पर दाखिल किया है? अगर नहीं किया तो उसको बोलना पड़ेगा नहीं किया, और 90% मामलों में कुछ होता नहीं है। तो फिर ऐसे में अगर उसने बोल दिया कि नहीं किया तो उसका सब नल एंड वॉइड हो गया। जो जजमेंट की मैंने अभी अभी बात करी, उल्लेख किया आपसे, लोअर कोर्ट का जजमेंट है, वहां पर भी कोर्ट ने यही माना कि भाई उसने जो भी आरोप लगाया उसके संबंध में कोई साक्ष्य दाखिल नहीं किया, क्योंकि हमने क्रॉस में इस बात को पूछा था। तो कोर्ट ने उठाया इस बात को कि भाई आपने ना तो कोई मेडिकल दिया, ना आपने कोई पुलिस कंप्लेंट की कॉपी दी, ना आपने कोई और साक्ष्य दिया, ना जो आपके गवाह थे वो इस बारे में कोई प्राइमा फेसी साक्ष्य दे पाए, तो कैसे मान ले क्रूरता हुई? इसका मतलब आपके साथ कोई क्रूरता नहीं हुई और आप उसको साबित करने में विफल रही हैं। तो दोस्तों केवल ये एक प्रश्न उसकी पिटीशन के सारे झूठों को नकार देने के लिए काफी है। अब ऐसा नहीं कि एक एक झूठ को पकड़ के एक एक क्वेश्चन पूछें। दिक्कत क्या है कि मैक्सिमम जगहों पे समरी ट्रायल चूंकि होता है, कोर्ट आपको इतने प्रश्न पूछना अलाउ नहीं करता 125 में। 125 में अगर आप कोई भी रिलेवेंट क्वेश्चन पूछते हैं तो कोर्ट आपको रोक देता है, भैया इससे संबंधित नहीं है, आप वो पूछो जो मेंटेनेंस से संबंधित है। सेकेंडली समरी ट्रायल है, आप इतना क्वेश्चन नहीं पूछ सकते, आप तो ऐसे मुकदमा चला रहे हो जैसे 302 का मुकदमा हो, ऐसे नहीं चलेगा, तो आपको रुकना पड़ जाता है। ऐसे ही अगर आपने इररिलेवेंट क्वेश्चन पहले पूछ लिए और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो बात के लिए बचे और बीच में कोर्ट ने आपको रोक दिया, अरे बहुत हो गया, दो पेज भर के वकील साहब, फिर क्या करोगे? फिर तो छोड़ना पड़ जाएगा ना बात का। तो इसलिए आपको जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो रिलेवेंट क्वेश्चन है, जो एफिडेविट से संबंधित, एडल्ट्री से संबंधित, उसके घर छोड़ने से संबंधित क्वेश्चन है, वो सबसे पहले पूछने हैं ताकि वो ना छूटे। उसके बाद जो इर्द गिर्द के क्वेश्चन जितना आपको मौका मिलता है वो आप पूछ सकते हैं। अगर आप इसी प्रकार से अपनी पत्नी से Cross Examination करते हैं और इन चीजों को निकाल के रिकॉर्ड पे ले आते हैं तो आपका भी Maintenance Case खारिज हो सकता है। जो Maintenance Case की मैंने बात करी जो अभी खारिज हुआ है रिसेंटली, उसमें लड़की कोई काम नहीं करती थी, लड़का काम करता था, उसकी सैलरी लगभग बत्तीस तैंतीस हजार रुपए थी, लेकिन फिर भी Maintenance Case खारिज हुआ। क्यों? क्योंकि क्रॉस में इतना कुछ निकल करके आया कि कोर्ट को यह मानना पड़ा कि लड़की ने धोखाधड़ी भी की है, कोर्ट को यह भी मानना पड़ा लड़की के ऊपर कोई क्रूरता नहीं हुआ है, कोर्ट को यह भी मानना पड़ा कि वो अपनी मर्जी से घर को छोड़ के गई है, और 125 CrPC का केस कर दिया डिसमिस। और गारंटी के साथ कह रहा हूं हाई कोर्ट में भी जाएगा तो वहां से भी होगा डिसमिस, कुछ नहीं हो सकता। तो कहने का मतलब आपकी Cross Examination एक तरह से आपके पूरे के पूरे केस के अंदर जो लड़की की Cross Examination होती है वो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है।
कि क्योंकि वहां पे जो कुछ निकल के आ रहा है वो उसके सेल्फ एडमिट कथन है, जिसके बारे में वो बाद में कह ही नहीं सकती ऐसा नहीं ऐसा था, ऐसा नहीं ऐसा था, जो बोल दिया वो आ गया। तो आपको यही करना है कि Cross Examination पे बहुत ध्यान देना है, बहुत बढ़िया तरीके से Cross Examination करना है। और अगर आपके ऊपर झूठा केस हुआ है, झूठे तथ्यों के आधार पर 125 CrPC डाला गया है, तो आपको भी इसमें राहत मिल सकती है। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.